हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका rrb ntpc का दूसरी शिफ्ट का पेपर हुआ है। काफ़ी आसान पेपर यहाँ पर आ गया है, जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर यहाँ पर आ गया है। तो दोस्तों अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुँच जाओगे। जो भी आपके, क्योंकि जो भी आपके जीके के, गणित के, रीजनिंग के, जनरल इंटेलिजेंस के जो भी सवाल पूछे गए हैं, एक एक सवाल को मैं ट्रिक से करा देता हूँ। फटाफट जल्दी से देख लेंगे पूरी वीडियो। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, अगले पेपर में यहाँ से आपके नौ से दस सवाल आपके रिपीट करने वाले हैं। तो गाइज एक एक सवालों को जल्दी से देख लेते हैं, ट्रिक से जल्दी से एक एक सवालों को देख लेते हैं फटाफट। तो दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें, अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, दो हज़ार इक्कीस में एक नौकरी लेना चाहते हो, ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो, ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल एग्जामैटिक स्टडी पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों एक एक सवाल कर लेते हैं, जल्दी से ट्रिक से देख लेते हैं फटाफट एक एक सवालों को। पहला सवाल आपके सामने है, वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे कब मनाया जाता है? तो गाइज ये मनाया जाता है अट्ठाईस जुलाई को। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में केसर का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? तो गाइज ये आपका जम्मू एंड कश्मीर। और दोस्तों केसर के मामले में जम्मू एंड कश्मीर पहले नंबर पे है भारत में, और इसको जीआई टैग भी मिल चुका है। एक सवाल ये भी पूछा गया, राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस जिले से हुई थी? तो गाइज ये हुई थी नागौर जिले से, राजस्थान के नागौर जिले से। देख लेते हैं अगला सवाल, किस देश ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का निर्माण किया है? तो गाइज ये देश है चाइना। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, हाल ही में किस राज्य में बंदरों के लिए एक बचाव एवं पुनर्वास यानी मंकी रिहेबिलिटेशन सेंटर की स्थापना की गई है? तो गाइज ये आपका है तेलंगाना राज्य है। देख लेते हैं अगला सवाल, वर्ल्ड मलेरिया डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है पच्चीस अप्रैल को। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, इंटरनेशनल योगा दिवस ये कब मनाया जाता है? इक्कीस जून को। देख लेते हैं अगला सवाल, भारत में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? ये आपका आंध्र प्रदेश राज्य है, जो कि भाषा के आधार पर सबसे पहला गठित राज्य है भारत में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारत में केले का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? ये आपका तमिलनाडु। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, कथकली किस राज्य का डांस है? कथकली आपका कर्नाटक राज्य का एक डांस है। देख लेते हैं अगला सवाल। तो दोस्तों जो भी आपके यहाँ पर रीजनिंग और मैथ के सवाल पूछे गए सभी को मैं ट्रिक से करा देता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा और आपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे। तब तक एक दो सवाल और देख लेते हैं आपके जीके के।
तो गाइस एक सवाल ये भी पूछा गया, इंडियन रेलवे म्यूजियम कहाँ पर स्थित है? ये आपका है नई दिल्ली के चाणक्यपुरी में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल ये भी पूछा गया, भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण हुआ था 1950 में। देख लेते हैं गाइस जीके और मैथ और रीजनिंग के सवालों को ट्रिक से देख लेते हैं जल्दी से। तो गाइस इस सवाल में क्या बोला गया है, आपके पास में एक पेज है कॉपी का, इसको आपने क्या किया, एक बार मोड़ा, दो बार मोड़ा, तीन बार मोड़ा। मोड़ने के बाद में आपको इसमें इसमें छेद कर दिए गए तीन। छेद करने पर यह कैसा दिखेगा, ऐसा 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 ऐसा। तो गाइस छेद करने पर यह आपको ऐसा दिखेगा। इसमें आपके ये बारह होने चाहिए छेद। यहाँ पर आपके चार है, ये भी गलत हो गया। यहाँ पर आठ है, ये भी गलत हो गया। यहाँ पर ये आठ है, ये भी गलत हो गया। यानी जो बच्चा सी ऑप्शन मार के आया उनका राइट आंसर हो गया। तो गाइज इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइज, अगला सवाल भी ट्रिक से देख लेते जल्दी से। दोस्तों सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए वीडियो को लाइक कर देना प्लीज़। दोस्तों सब्सक्राइब भी कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट चैनल है आपके लिए। देख लेते हैं अगला सवाल। ये सवाल आपका पत्ती वाला पूछा गया, काफ़ी आसान सवाल था। चार पत्ती एक जगह जुड़ी हुई है, इनमें से एक गायब है, बताना क्या वो पत्ती कौन सी होगी। मैं आपको हिंट दे देता हूँ, इसमें आपकी एक डंडी होनी चाहिए और ऐसे होना चाहिए, यानी ये डंडी जरूरी होनी चाहिए। यहाँ पर चेक करते हैं पहला ऑप्शन, यहाँ पर ये डंडी गायब है, यानी ये तो गलत हो गया। यहाँ पर डंडी नीचे को है, ये गलत हो गया। यहाँ पर डंडी गायब है, ये गलत हो गया। बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो गाइस इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। आगे बढ़ लेते गाइस, अगला सवाल भी देख लेते हैं जल्दी से। सारे सवाल इंपॉर्टेंट है। एक सवाल ये भी पूछा गया, कैसे करना था इस सवाल को वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको फोटोसिंथेटिक दिया गया है, इसमें लॉजिक लगाकर क्या बताना है कि कौन सा वर्ड इससे नहीं बनेगा। एक एक को चेक कर लेते हैं। पहला वर्ड चेक करेंगे टी एच ओ एस ई, यानी ये तो आपका बन गया। दूसरा चेक करते हैं S C E N T, यानी एस सी ई एन टी, ये भी आपका बन गया। चलो ठीक है, जो आपका नहीं बनेगा वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसको चेक करते हैं, पी आर, आर इसमें कहीं भी नहीं है दोस्तों, तो यानी यही नहीं बनेगा, यही सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर चला जाएगा। जो आपका प्रोन है वर्ड, ये इससे नहीं बनेगा। ठीक है, आप इस तरीके से ये सवाल कर सकते थे। आगे बढ़ लेते गाइस, अगला सवाल भी देख लेते हैं, जल्दी से ट्रिक से देख लेते हैं।
तो गाइज एक सवाल ये भी आपका पूछा गया, कैसे करना था। आपके सामने एक वस्तु रखी हुई है, ये आपका शीशा है, ये आपका दर्पण है, ये आपकी कोई चीज़ रखी हुई है इसके सामने। शीशे में देखने पर ये आपको कैसी नज़र आएगी, मैं आपको हिंट बता देता हूँ। कुछ ऐसी, कुछ ऐसी, यानी ऐसी, ठीक है। ये जो आपकी डंठल है ये साइड में होनी चाहिए। चेक करते हैं एक एक को, ये आपकी नीचे की साइड चली गई, यानी ये आपका गलत ऑप्शन हो जाएगा। इसमें आपकी ये डंठल इधर होनी चाहिए थी, लेकिन इसमें इधर दी गई है, ये भी आपका गलत हो गया। इसमें ये ऐसे घूम गया, ये भी आपका गलत हो गया। जो बच्चा यहाँ पर बी ऑप्शन मार के आया उनका राइट आंसर हो गया। तो गाइज इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे। ये आपका मिरर इमेज वाला एक सवाल था, इसको आप आराम से कर सकते थे। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल भी देख लेते जल्दी से। तो दोस्तों एक ये सवाल पूछा गया, इसको आप खुद खुद ट्राई कर लेंगे, काफ़ी आसान सवाल है। इसका मैं आंसर बता देता हूँ, 54 है। लॉजिक भी बता देता हूँ कैसे करना है। इसमें 9 की गुणा करेंगे 72 आएगा, इसमें 9 की गुणा करेंगे 117 आएगा। जब इसमें 4 की गुणा करोगे तो 9 आएगा, सॉरी चार की गुण, चार में 9 की गुणा करेंगे 36 आएगा, 6 में 9 की गुणा करेंगे 54 आ जाएगा। यानी ये सवाल आप इस तरीके से कर सकते थे। I hope ये आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों जो भी मुझे सवाल यहाँ पर बच्चों ने बताए, 100% रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप दो हज़ार, अगर आप 2021 में एक नौकरी लेना चाहते हो, ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो गणित और रीजनिंग को, ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर नीचे की साइड जो ये बटन होता है इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, भूलेंगे नहीं। काफ़ी इंपॉर्टेंट चैनल होने वाला है सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए। बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, दो ऑप्शन होते हैं, एक ऑल का एक पर्सनल का, ऑल कर लेंगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल एग्जामेटिक स्टडी पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले पेपर के लिए आपको गुड लक, अगले पेपर के लिए आपको best of luck. Thank you so much.